अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। Welcome to Jia k vlogs. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मोस्ट welcome और चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी करें। तो यहाँ जी नाश्ते के बाद मैंने चाय ली और साथ मिठाई पड़ी थी, मैंने सोचा वो खा लेती हूँ। अनाइज़ा पास ही बैठी थी, मैं उसको भी थोड़ी थोड़ी खिला रही थी। उसकी अम्मा जो है ना उसको मीठा बिल्कुल भी नहीं खिलाती, खीर दलिया साबूदाना जो भी बनाती हैं वो फीका <laughs> खिलाती हैं, तो मुझे उस पर ना तरस आता है। उसकी अम्मा आसपास नहीं थी, बस फिर मैं थोड़ा थोड़ा ना उसको खिलाई जा रही थी, वो इस टेस्ट से भी थोड़ी सी इंट्रोड्यूस हो जाए। इसके बाद ही फ़ातिमा फ्रूट चाट बना रही थी, कुछ फ्रूट्स पड़े थे, उसने बस सबको ही कटिंग की और फ्रूट चाट बना ली। अम्मी साथ साथ सालन बना रही थी मटन का, साथ आज अम्मी ने कढ़ी भी बनानी थी, तो बस फिर अम्मी अपना काम जो है जल्दी जल्दी समेट रही थी। बच्चे जब ज़्यादा घर में इकट्ठे हो जाए ना तो किसी की फरमाइश कुछ होती है, किसी की कुछ होती है, और माएँ जो हैं अपनी मोहब्बत का इजहार अपने इसी तरह जो है वो दिखाती रहती हैं। तो इसके बाद ना हमने जाना था अपनी एक फ़्रेंड के घर, आ, मतलब फ्रेंड लाइक अ सिस्टर। तो अम्मी ने कढ़ी बना ली थी, पकौड़े बन गए थे, हमने सोचा पकौड़े खा के हम निकलते हैं। तो किसी के घर जाना हो बगैर कोई चीज़ लिए खाली हाथ जाना मुनासिब नहीं लगता। तो बस फिर हमने केक पैक करवाया, कुछ फ्रूट्स लिए और हम चल पड़े उनके घर। ये जो फ्रेंड हैं ये रहती हैं दुबई में और शादी थी फैमिली में किसी की, तो बस वो आई हुई थी। तो बस इस तरह फिर काफ़ी देर बाद जब आएँ तो गेट टुगेदर तो लाज़मी होती है। बस फिर हम उनके घर आ गए और वो जो है अपनी मेहंदी दिखा रही थी और जिमल और अनाइज़ा को अपनी लिपस्टिक्स वगैरह दे दी। और जो हमारे बच्चे हैं ना <laughs> आपके भी शायद ऐसे ही करते हो कि इनको नई नई चीज़ें पसंद है, पुरानी एक दिन बस खेली है तो बस वो पुरानी हो गई है, उसके बाद कोई नई चीज़ चाहिए। इसके बाद जी खाना लग गया, उस वो खाया और खाने में था pizza, hot wings and fruit salad था। बस फिर गपशप भी चलती रही, पुरानी बातें याद करते रहे, आजकल के ज़माने को डिस्कस करते रहे और खाना खाते रहे। साथ साथ खाना खा लिया। उसके बाद जी मैंने खाया फ्रूट सैलेड, क्रीम चाट और बहुत मज़े की बनाई थी उन्होंने। कुछ दिन थे, एक दो दिन में वो वापस चली जाएंगी। और बस फिर हम अनाइज़ा जो है वो सो गई थी, जिमल साथ साथ बैठी थी और तंग भी कर रही थी, कभी हादे उठा लेती थी, कभी मैं उठा लेती थी। यहाँ पर आके सिर्फ हादे के पास जाती है या मेरे पास आती है और किसी के पास नहीं जाती, डर जाती है और मेरे पास भाग आती है। इसके बाद जी जिमल की मस्तियाँ चल रही थी और हमारी वापसी बस होने ही वाली थी। तो जब किसी के घर जाएँ और वो फिर ये पाकिस्तानी रवायत है, पैसे मिलते हैं तो इन्हें दिरहम्स में पैसे मिले <laughs> और जिमल ने तो शर्मिंदा ही कर दिया, फ़ौरन से पकड़ के हंसने लग गई, जैसे उसको पता है कि ये पैसे हैं और मुझे इससे बड़ा फ़ायदा होगा। <laughs> इसके बाद ही उन्होंने बोला कि हम आपको घर ड्रॉप कर देते हैं, रात हो गई थी बस फिर हम घर आए। चेंज वगैरह किया, जिमल तो आते ही सो गई, सारा दिन की बहुत ज़्यादा थकी हुई थी। रात को हमें भूख लगी तो हमने सोचा कि हम चावल बना लेते हैं। तो अम्मी ने बोला कि मैं सारा दिन जो है मैंने दो सालन बनाए हैं, थक भी गई और आप लोग फिर चावल खाते हो। चावल हमें बहुत ज़्यादा पसंद है तो बस फिर जल्दी जल्दी वो जो अम्मी ने सालन बनाया था ना मटन का, हमने सोचा वही डाल के ना चावल बना लेते हैं, थोड़े से आलू डाल लिए क्योंकि आलू भी हम सबको बहुत पसंद है और जिमल और अनाइज़ा खा भी लेती हैं। बस फिर थोड़े से आलू इसके अंदर डाले, सालन डाला और झटपट से ये तैयार हो गए क्योंकि तकरीबन जो वो मटन के अंदर सारी चीज़ें थी तो ज़्यादा वो उसको पकाने वगैरह की ज़रूरत नहीं थी। चावल हो गए तैयार, हमने खाया खाना। आपको ये व्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। वीडियो को लाजमी लाइक किया करें, कमेंट में भी बताया करें कि व्लॉग कैसा है। और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।